यहाँ पे आप देख रहे हो टेबल पे कई सारे डिवाइसेज है Xiaomi, Redmi and Poco के, और मे बी आपके घर में भी आपके पास भी जो भाई एक दो डिवाइस होंगे आपके फैमिली मेम्बर और बाकी अदर के पास कि जो आपका शायद में भी पुराना मॉडल Xiaomi, Redmi या Poco का हो सकता है, या फिर आपने रिसेंटली ही बाई किया होगा। तो यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ ये कि भाई अगर आपके पास Xiaomi, Redmi या Poco के डिवाइसेज हैं तो इन्हें अपडेट आपको मिलेगा MIUI 15 का या नहीं, क्योंकि यहाँ पे अभी 25 प्लस ऐसे डिवाइस के लिस्ट सामने आए हैं जिससे ये पता चलता है कि 25 प्लस डिवाइसेज को MIUI 15 का अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। कुछ हार्डवेयर लिमिटेशन, कुछ सॉफ्टवेयर लिमिटेशन और कुछ अपडेट पॉलिसी के अंदर आ जाने के वजह से। और ये डिवाइस कौन-कौन से होने वाले हैं वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, जिससे आपको प्रॉपर आइडिया होगा कि आपके पास, आपके फैमिली मेम्बर के पास जो डिवाइस है Xiaomi, Redmi and Poco का, उन्हें अपडेट मिलेगा या फिर नहीं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं, और पसंद आता है तो लाइक करेगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी को पता है कि गूगल ने Android 14 भाई लॉन्च कर दिया है, बीटा टेस्टिंग में चल रहा है और हर एक कंपनी उसे अपने यूआई स्क्रीन के साथ ऐड करने में लगी पड़ी है। और Xiaomi के भी कुछ ऐसे डिवाइसेज हैं जिनमें ये चीज़ें काम चालू हो चुका है। तो भाई जब भी आपको नया अपडेट देखने को मिलेगा, जो कि एवरी ईयर देखने को मिलता है, तो अभी 14 रन कर रहा है तो नेक्स्ट ईयर जो आएगा वो हमारा 15 होगा, जिस पे काम चालू है, सितंबर और अगस्त के बीच में देखने को मिलता है। तो भाई ये तो हमें मिलने वाला है, लेकिन कुछ ऐसे डिवाइसेज है जो कि बैड लक के साथ आएंगे, यानी उन्हें अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए उस लिस्ट को देखते हैं। सिंपली आपको अपने गूगल पे आना है अगर आप आर्टिकल को रीड करना चाहते हो तो, और यहाँ पे आके सर्च करना है एंड्रॉस्टअप। जी हाँ, हमारा एक वेबसाइट लाइव हो चुका है जहाँ पे सारा इन्फॉर्मेशन मैं शेयर करता रहता हूँ और जितने भी रोम्स रिव्यू आते हैं उनके भी आपको Download Link और बाकी अदर डिटेल मिलते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट पे आ गया चैनल, जो कि यूट्यूब चैनल है, जो कि आपको पता होगा अगर आप मेरे रेगुलर है जो व्यूअर हो तो। नहीं पता तो भाई अभी कभी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको भाई रेगुलर अपडेट यहाँ पे जो देखने को मिलते रहे और मेरे मेन चैनल पे भी। और ये दूसरा हमारा जो है इसका साइट, जिसे आपको टैप करके ओपन करना है, जहाँ पे बाकी अदर रोम्स और बाकी अदर डिटेल्स वगैरह देखने को मिलेंगे। और फर्स्ट पे आपको दिखाई देगा MIUI 15 update won't available to 45 Xiaomi devices, ठीक है। इसे आपको जो क्लिक करके ओपन कर लेना है, जहाँ पे सारा इन्फॉर्मेशन है जो डिटेल के साथ शेयर किया गया है। जहाँ पे कुछ ऐसे डिवाइसेज भी है जिन्हें अपडेट मिल सकता है हमारे MIUI 15 का, बट जो Android 14 का अपडेट होगा वो देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये सारे भाई अपने हार्डवेयर लिमिटेशन के साथ आते हैं। डिवाइसेज काफ़ी पुराने हो चुके हैं, काफ़ी टाइम पहले लॉन्च किए गए थे। और मैंने आपको एक अपडेट पॉलिसी का भी वीडियो प्रोवाइड किया था जिसमें पता चलता है कि भाई हमारा फ़ोन कब लॉन्च हुआ था, उसका लास्ट एंड्रॉयड वर्जन कौन सा होगा और अपडेट शेड्यूल जो इंटरवल होता है वो 3 मंथ का होता है। तो उसके हिसाब से इनका भी भाई कहानी खत्म हो चुका है। इसका लास्ट वर्जन है एंड्रॉयड का, वो है Android 13, और लास्ट जो अपडेट होगा वो है MIUI 15। तो इसमें तो भाई MIUI 15 मिल जाएगा, जिनमें से आप यहाँ पे देख पा रहे हो डिवाइस नेम वगैरह भी लिखा गया है। साथ ही साथ हमारा जो Poco X3 और Poco X3 NFC वगैरह है, Redmi का Note 10 Pro, Redmi 12 Pro 4G, 11 Lite और साथ साथ बाकी डिवाइसेज जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं, इन्हें भी आपको जो अपडेट मिलेगा ना वो MIUI 15 का मिलेगा। बट यहाँ पे एंड्रॉयड के अंदर कोई भी चेंजिंग नहीं होगा, क्योंकि अपडेट रूल के पॉलिसी के हिसाब से भाई इनका अपडेट लास्ट है Android 13 का, उसके बाद इन्हें कोई भी एंड्रॉयड का अपडेट नहीं मिलेगा। तो एंड्रॉयड अपडेट के बाद बस एक बार ही है जो यहाँ पे miui का अपडेट मिलता है, जो कि आपका miui 15 होगा। अनदर यहाँ पे Redmi का 10, 10 लाइट और साथ साथ यहाँ पे आपको कुछ और डिवाइसेज देखने को मिलते हैं। तो इन्हें भी भाई सेम वही कंडीशन के साथ ऐड किया जाएगा, जो कि हमारा एंड्रॉयड का अपग्रेड नहीं होगा, सिर्फ सिर्फ miui version का ही अपग्रेड होगा। वहीं पे हमारे जो एंट्री लेवल के डिवाइस आते हैं Redmi के A one, A one plus, Poco C forty और पोको सी फिफ्टी वगैरह, तो यहाँ पे ये डिवाइस एंट्री लेवल के हैं, तो हार्डवेयर लिमिटेशन भी यहाँ पे लग जाता है और ये हाल फिलहाल में लॉन्च किए गए हैं। तो उम्मीद तो है कि भाई इन्हें एंड्रॉयड का अपग्रेड मिलेगा, प्लस में miui 15 भी मिलेगा, लेकिन हार्डवेयर लिमिटेशन की वजह से सिर्फ और सिर्फ इन्हें miui 15 मिल सकता है और एंड्रॉयड का कोई भी अपग्रेड देखने को नहीं मिल सकता है, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि Xiaomi कुछ डिवाइसेज को ऐड तो कर देता है जो कि एंट्री और मिड वाले होते हैं, और जब अपडेट का टाइम आता है तो काफ़ी डिले करके उसे सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर लिमिटेशन को बोल के अपडेट से बाहर निकाल दिया जाता है, जैसे कि लास्ट टाइम पोको M2 के साथ किया गया था। पोको M2 को miui 13 मिलना था, बट एक बीटा टेस्टिंग आया, उसके बाद वो रोल बैक हुआ और आज तक कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिला और आज के टाइम पे miui 14 भी आ चुका है। तो सेम चीज़ें इनके साथ भी जो हो सकती है आने वाले टाइम पे। साथ साथ यहाँ पे जो हमारा Redmi का 10 पावर, 10C, 10A और 10 इंडिया है, ये भी भाई miui 15 के अंदर तो आते हैं, लेकिन एंड्रॉयड वर्जन का कोई भी अपग्रेड यहाँ पे इन डिवाइसेज को देखने को नहीं मिलेगा। तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे miui version ही है जो अपग्रेड होने वाला है। और सेम कंडीशन यहाँ पे हमारे Redmi के Note 9S और Note 9 Pro Max और Poco M2 Pro के साथ भी होगा, क्योंकि इस बार का जो ये लास्ट अपडेट था हमारा miui 13 ही था, क्योंकि यहाँ पे जो miui 13 देखने को मिला इन डिवाइसेज को, वो सिर्फ और सिर्फ हमारे एंड्रॉयड वर्जन के अंदर कोई चेंज नहीं हुआ, miui के अंदर चेंज हुआ था। और भाई अभी तक ये प्रॉपर तरीके से सभी यूजर्स को मिला भी नहीं है, टेस्टिंग में ही चल रहा है कुछ जगह पे और कुछ जगह पे अभी तक आया भी नहीं है। तो सेम कंडीशन यहाँ पे इनके साथ होगा miui 15 के अंदर, जो कि अगर इनका मन हुआ तो ये miui 15 दे देंगे, बट ये एक्चुअली में हमारे miui 15 के डिवाइस लिस्ट से बाहर शामिल हो जाते हैं। तो अगर आपके पास Redmi का Note 9 सीरीज और Poco M2 Pro है तो भाई आपके लिए अफसोस की बात है कि miui 15 बाई चांस मिलेगा, लेकिन उम्मीद ना के बराबर है। उसके बाद यहाँ पे प्रॉपर लिस्ट आता है जिन्हें miui 15 देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि हमारा Mi 10 Lite 5G, Youth Edition, T Lite और यहाँ पे T 5G, क्योंकि ये भी भाई अपडेट पॉलिसी के अंदर आते हैं और उसके वजह से यहाँ पे कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिलेगा हमारे miui version का, प्लस में यहाँ पे हमारे एंड्रॉयड वर्जन का, क्योंकि इनका जो लास्ट अपडेट था वो है एंड्रॉयड 12 और miui 14। इसके बाद कोई भी अपडेट यहाँ देखने को नहीं मिलने वाला। और सेम कंडीशन यहाँ पे हमारे Redmi के K30, K30 5G, K30 Racing और K30i के साथ होने वाला है। इनका भी जो लास्ट वर्जन था वो है हमारे miui 14 का और एंड्रॉयड वर्जन था इनका एंड्रॉयड 12। तो इन्हें भी भाई टाटा बाय बाय बोल दिया गया है miui 15 के टाइम पे। और यहाँ पे सेम वही आपको Redmi का Note 9, Redmi Note 9 5G और Redmi Note 9T के साथ देखने को मिलता है। सेम कंडीशन यहाँ पे भी होगा, अपडेट पॉलिसी के अंदर आ जाते हैं ये लोग और हार्डवेयर लिमिटेशन भी, क्योंकि काफ़ी टाइम पहले लॉन्च किया गया था।
तो इन्हें भी सिर्फ और सिर्फ MIUI का जो 14 अपडेट है वो देखने को मिलेगा एंड्रॉयड 12 के साथ, और बाकी लेटेस्ट वर्जन देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे आता है हमारा नेक्स्ट डिवाइस जो कि Redmi का टेन एक्स और फाइव जी है, दो डिवाइस है। तो इनमें भी भाई वही हार्डवेयर लिमिटेशन वगैरह आपको देखने को मिल जाता है और पुराना होने की वजह से सॉफ्टवेयर की पॉलिसी का भी टाइम यहाँ पे खत्म हो चुका है, जिसकी वजह से इन्हें भी भाई MIUI 15 का अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। अनदर आता है हमारा Redmi का नाइन सीरीज, जिसमें nine C, nine A, nine prime, nine I, nine power और नाइन टी देखने को मिलता है, जो कि कुछ टाइम पहले लॉन्च किए गए थे और इन्हें भी सेम कंडीशन आता है, अप्लाई हो जाता है, जो कि हार्डवेयर लिमिटेशन और सॉफ्टवेयर अपडेट की पॉलिसी, जिसकी वजह से यहाँ पे भी आपको अपडेट देखने को नहीं मिलेगा MIUI 15 का और ना ही एंड्रॉयड वर्जन वगैरह का। तो इनका लास्ट अपडेट जो है वो अभी के टाइम पे चल रहा है। उसके बाद Poco M2 Pro जो कि मैंने कुछ देर पहले ही बताया था, Poco M2, Poco M3, Poco X3, Poco X3 Pro और Poco X2, तो इनका भी सेम वही होता है, भाई लिमिटेशन आ चुका है अपडेट पॉलिसी का। और ये तो भाई Poco X2 काफ़ी टाइम पहले आया था और इसे भी सेम MIUI 13 नहीं दिया गया, कैमरा डेड होने की वजह से सिर्फ चाइना में मिला था और इंडिया में देखने को नहीं मिला। तो यहाँ पे MIUI 15 तो बहुत दूर की बात है, जब यहाँ पे MIUI 13 और 14 ही नहीं दिया गया है Poco X2 को, तो 15 कहाँ से मिलेगा। जबकि Poco M2 Pro को भाई यहाँ पे एंड्रॉयड हमारा 12 के साथ MIUI 14 दिया गया और ये इसका लास्ट अपडेट हो जाएगा। तो यही सारे टोटल हमारे जो डिवाइसेस थे जो कि इस बार है भाई गेस किए गए हैं, मेंशन किए गए हैं, जिन्हें अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। और हाँ, ये जो इन्फॉर्मेशन है, ये जो डिवाइस लिस्ट है ना, ये इनके अपडेट पॉलिसी के हिसाब से जो सिलेक्ट किया गया है। कोई भी अभी तक Xiaomi की तरफ से ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं हुआ कि इन इन डिवाइसेज को देखने को मिलेगा या नहीं, बट अक्सर लॉन्ग टाइम से हम लोग देखते हुए आ रहे हैं और इनका पूरा ऑफिशियल वेबसाइट है हमारे पास जहाँ पे अपडेट पॉलिसी सब कुछ मेंशन किया गया है। उसके हिसाब से ये जो डिवाइस लिस्ट है ना, ये 100% नहीं तो भाई 90 और 99% भाई लिस्ट है जो पूरा का पूरा एक्यूरेट होने वाला है आने वाले टाइम पे, क्योंकि Xiaomi अक्सर अपने पॉलिसी के साथ रहता है और सम टाइम पॉलिसी के अंदर आने के बावजूद भी कुछ कुछ डिवाइसेज को भाई अपडेट नहीं दे पाता सॉफ्टवेयर लिमिटेशन और कुछ इंटरनल इशूज की वजह से। तो भाई अभी आप बताना कि इनमें से कौन सा डिवाइस आप यूज कर रहे हो, और अगर इनमें से कोई भी डिवाइस आपके पास नहीं है तो आप लकी यूजर्स हो, क्योंकि आपको MIUI 15 मिलेगा। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे Poco X4 Pro है, Mi 11s का ये लास्ट अपडेट हमारे एंड्रॉयड वर्जन का, लेकिन इसे MIUI 15 मिलेगा बट Android 14 नहीं मिलेगा। जबकि Poco X4 को पूरा का पूरा अपडेट मिलेगा दोनों के साथ। और सेम यहाँ पे हमारा जो है हमारा Redmi का Note 10 Pro और Pro Max वगैरह, इसे भी MIUI 15 तो मिलेगा, लेकिन एंड्रॉयड में कोई भी अपग्रेड देखने को नहीं मिलेगा। साथ साथ हमारा जो Xiaomi 11 Lite NE 5G है, इसके साथ तो भाई लॉन्च इवेंट में भी बताया गया था 3 एंड्रॉयड अपडेट और लॉन्गर अपडेट मिलेगा MIUI का, जो कि 4 ईयर का होगा, तो इसे तो अपडेट मिलने वाला है, टेंशन नहीं है। अनदर आता है हमारा Redmi का Note 11, जो कि भाई मिड रेंज का एक डिवाइस है और इसका अभी तक Android 13 का और miui 14 का अपडेट देखने को नहीं मिला, बट ये मिलेगा। और साथ साथ यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगा miui 15, but Android 14 का अपडेट यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा इस डिवाइस के साथ। तो इसका भी भाई समझ लो कि लास्ट अपडेट होगा हमारा miui 15 का। तो इस तरीके से भाई आपको एक अच्छा प्रॉपर आइडिया लग जाएगा कि आपके डिवाइस के साथ इन फ्यूचर क्या होने वाला है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना और चैनल पे नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और अगर आप सारे आर्टिकल को रीड करना ही चाहते हो तो सिंपली आप अपने गूगल पे आ जाओ और सर्च कर दो एंड्रॉइड स्टफ्स, जहाँ पे आपको सेकंड लाइन पे ही देखने को मिल जाएगा एंड्रॉइड स्टफ्स डॉट कॉम, और इसे आप ओपन कर लो और यहाँ पे आके आर्टिकल को रीड कर सकते हो। और बाकी अदर जितने भी वीडियोज वगैरह है, अगर आपको लगता है कि आपके काम के हैं तो उन्हें भी आप रीड कर सकते हो और फाइलों को डाउनलोड करके यूज में ला सकते हो। सो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye.